आयोध्या में राम मंदिर के निर्माण का कार शुरू होने के बाद यहां पहला दीपोथ्षव आयोजित होने जा रहा है जिसके लिए विश्य स्यार्या की गई हैं दीपोथ्षव में समाजिक सरुकार की छटा देखने को मिलेगी दीपोथ्षव का आयोजन दीवारी की पूर्वसंध्या पर यानि आज किया जा रहा है इससे पहले गुरुवार को यहां भगवान राम के आने का उल्लास मनाया गया जिस दोरान आयोध्या सतरंगी रोशनी स नहाई नजर आई भगवान श्री राम के स्वागत के लिए आयोध्यानगरी दीपों से सजाई गई है इस मौके पर आयोध्या के घाटों पर और रोणक देखते ही बनती है हर तरफ रोशनी और हर चहरे पर मुस्कराहट देखने लायक थी इस बार यूपी के कलाकारों की ही प्रस्तुतियों में यूपी की विरासत, संस्कर्ति, प्रेम, अनिक्ता में एक्ता की जलक नजर आएगी संस्कर्ति कारक्रमों के जरिये नma सिर्फ आयोध्यावसी बलके विश्यो भर के लोग यूपी की संस्कर्ति वरी रासत से रूबुरू होंगे संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित होने वाले संस्कृतिक कारक्रमों के जडिये कलाकार कुरोना से लेकर मिश्ण शक्ती से जुड़े समाजिक संदेश लोगों को देते नजर आएंगे मंच पर प्रस्तुति देने वाले सभी 300 कलाकार दीपोत्सव आयोध्या 2020 के मास्क पहने हुए मंच पर नजर आएंगे पुश्पक वीमान से प्रभू श्रीराम, माता सीता, व्लक्षुमर जी का आयोध्या आगमन 3D एफेक्ट से और भी मनमोहग बनाएगा Bureau Report, VDTV, भारत